Face mask बनाने के लिए बताऊँगा। ये देखिए दो लेयर में कपड़ा लेना है, दो डिस कलर कपड़ा, और ये देखिए सीधा साइड वो अंदर की तरफ रखना है और उल्टी साइड आपको बाहर की तरफ रखना है। और इसका मेजरमेंट करके दिखाता हूँ। ये देखिए साढ़े नौ इंच है और दूसरा साइड में भी साढ़े नौ इंच है। ये स्क्वायर होना चाहिए दोनों तरफ साढ़े नौ इंच। और ये दो निशान लगाया, ये निशान इसलिए कि आपको पलटी करने में वो गैप देना है, वहाँ पे सिलाई नहीं लगाना है। और यहाँ से मैंने इसको सिलाई लगाता हूँ। वीडियो को पूरा देखिएगा। ये मास्क बहुत ही खूबसूरत बनने के बाद दिखता है। ये दो कलर में ये मास्क बन रहा है। ये देखिए सिलाई लग चुका है और जो गैप यहाँ पर फिर जो कोना है उसको कट लगा लेना है। ये चार कोना में कट लगा लेना है और यहाँ से फिर इसको सीधा की तरफ पलटी कर लेना है। वो कट इसलिए कि वो फ्रेशिंग ज़्यादा होता है इसका कोना में। ये देखिए, ये इससे मैंने प्रेस से इसको फ्रेश कर लिया हूँ और फिर इसको इस तरह से आपको कोना मिला के बीच सेंटर में एक निशान बना लेना है। और ये देखिए जो बीच सेंटर का जो निशान बना वहाँ पे चौकमिट्टी का निशान लगाया और वो निशान ये कोना में रखना है। ये देखिए इस तरह से इसको सेट कर लेना है और यहाँ पर फिर सिलाई लगाना है। एक साइड का सिलाई लग चुका है, दूसरे साइड में भी सेम उसी तरह सिलाई लगा लेना है। ये मास्क बनने के बाद बहुत ही खूबसूरत दिखता है। ये मास्क दो कलर में ये बन जाता है ये मास्क। ये देखिए उसके बाद इसको जो सिलाई लगाए हैं वहाँ से ये देखिए ये सिलाई लग चुका है जिस जहाँ निशान दिया मैंने, और वो निशान से सवा एक इंच में निशान लगाना है। फिर दूसरे साइड में सवा एक इंच में निशान लगाना है। फिर यहाँ फिर सवा एक, एक इंच में निशान लगाना है, यहाँ भी सवा एक इंच में निशान लगा लेना है। जो चौकमिट्टी का निशान, जो पेन से निशान लगाए वो चौकमिट्टी का थोड़ा निशान लगा देता हूँ ताकि वो नज़र आए। और इसको इस तरह से फोल्ड कर लेना है और ये निशान, और यहाँ से फिर सिलाई लगाना है। ये देखिए ये जो चौकमिट्टी का निशान लगा यहाँ से फिर सिलाई लगाना है। ये सिलाई लग चुका है। दूसरे साइड में सेम उसी तरह सिलाई लगा लेना है।
ये दोनों तरफ सिलाई लग चुका है। उसके बाद इसे सीधा की तरफ फोल्ड कर लेना है। फोल्ड होने के बाद ये देखिए इस तरह से ये, ये मास्क बन जाता है और फिर इसको इस तरह से फोल्ड कर लेना है और यहाँ से फिर सिलाई लगाना है। ये देखिए एक साइड का सिलाई लग चुका है, दूसरे साइड में सेम उसी तरह इसको भी फोल्ड कर लेना है। यहाँ पर बढ़िया से सेट कर लेना है ताकि देखने में वो बढ़िया लगे और फिर यहाँ से सिलाई लगाना है। देखिए सिला लग चुका है। उसके बाद दो लास्टिक कटिंग कर लेना है। इसका मेजरमेंट दिखाता हूँ, साढ़े छः इंच इसका लंबाई रखना है, साढ़े छः इंच। और फिर यहाँ पे लास्टिक लगा लेना है दोनों साइड में। ये देखिए लास्टिक लग चुका है ये, ये साइड में और दूसरे साइड में भी लास्टिक लगा दिया हूँ मैंने। और यहाँ से ये लास्टिक लगेगा और जो लास्टिक में जो अटैच किए हैं, ये जो अटैच किए सिलाई लगा उसे अंदर की तरफ रख देना है दोनों साइड में। ये भी देखिए जो अटैच किए हैं वो भी अंदर की तरफ रख लेना है। और ये देखिए मास्क बन के रेडी हो चुका है। इस तरह से ये डिज़ाइन बन जाएगा। दोनों तरफ ये डिज़ाइन रेड कलर का नज़र आ रहा है। आप इस तरह से खूबसूरत मास्क बना सकते हैं। उम्मीद करता हूँ वीडियो आपको पसंद आया होगा। तो वीडियो को लाइक करना ना भूलें और अगर आप चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब करना ना भूलें।